हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप प्राक ऐतिहासिक काल से बिहार स्पेशल क्वेश्चंस देख रहे हो। आज के इस क्लास में आपको टोटल 39 क्वेश्चन देखना है, जो कि आपके प्राक ऐतिहासिक काल से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है आपके बिहार के किसी भी एग्जाम में। खास करके BPSC CDPO का भी प्रैक्टिस सेट चल रहा है, उसी के लिए आपको आज का यह क्लास प्रोवाइड करवाया जा, जा रहा है। इस क्लास के बाद आपको प्राचीन बिहार में सामाजिक और जो धार्मिक सुधार आंदोलन हुआ था, जैसे बौद्ध धर्म, जैन धर्म वगैरह, इन सारे टॉपिक से आपको क्वेश्चन देखना है। आज के इस क्लास में 39 क्वेश्चन आप देखिए, कोशिश करिए 30 प्लस क्वेश्चन यहाँ पे सही करने का। ध्यान देंगे एक बात, अगर आप में से किसी को क्लास का पीडीएफ चाहिए होगा तो आप इस नंबर पर मैसेज करेंगे, आपको क्लास का पीडीएफ भी दे दिया जाएगा। Nine five seven six eight four three five five zero number पर आप मैसेज करिएगा और आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा। फ्रेंड्स, एक बात ध्यान और दे दीजिएगा कि अगर आप इन 39 क्वेश्चंस पे कमांड कर लेते हो तो इतना भरोसा रखिएगा प्राक ऐतिहासिक काल से आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, क्योंकि आपको पहले ही बताया जा चुका था कि ये जो आईएएस हैं डॉक्टर मनीष रंजन, इनके द्वारा बिहार स्पेशल का बुक जो प्रोवाइड करवाया गया है उसमें टोटल 7000 प्लस एमसीक्यूज दिया हुआ है, जिसमें कि आपका लगभग 4000 क्वेश्चंस है, 2000 के आसपास आपका प्रैक्टिस सेट से क्वेश्चन दिया हुआ है और 1000 क्वेश्चन है जो आपका प्रीवियस ईयर से है। तो आप ये समझ लीजिए टोटल अगर आप 7000 क्वेश्चन को देखते हैं तो बिहार पे आपका 100% पकड़ हो जाएगा, एक भी सवाल नहीं छूटेगा, इस बात का गारंटी दे रहा है, दिया जा रहा है इस बुक के द्वारा। और देखिए इस क्लास में 39 क्वेश्चन देखने के बाद आप खुद समझ जाएंगे कि एक भी सवाल इसके अलावा आपके बिहार से बनकर नहीं आएगा। आइए स्टार्ट करते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। आदि मानव के निवास के साक्ष्य बिहार के कुछ स्थानों से लगभग कितने वर्ष पूर्व के मिले हैं? तो फ्रेंड्स एक बात यहाँ पे समझिए, सबसे पहले पूरा पाषाण काल के बारे में थोड़ा जान लीजिए। पाँच लाख पाँच लाख ईसा पूर्व से लेकर, ध्यान देंगे, पाँच लाख ईसा पूर्व से लेकर दस हजार जो आपका ईसा पूर्व है, यहाँ तक के समय को आप पाषाण, पूरा पाषाण के नाम से जानते हैं। इसी युग में ना आदमी अपना खाना खाना पीना वगैरह, जैसे खाद्य संग्रहण था, पशु का शिकार करना, लोग पर्वत पर्वत में कहीं और जो ये शैलाश्रय बना होता था, इन सब में रहने का जो काम चालू हुआ था, ये आपके ये पूरा पाषाण काल में ही हुआ था। ठीक है, अब इस सवाल का जवाब देखिए क्या होगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा राइट आंसर, एक लाख वर्ष पूर्व। ध्यान देंगे, आदि मानव के निवास के साक्ष्य के बारे में बिहार के कुछ स्थान से लगभग कितना एक लाख वर्ष पूर्व के साक्ष्य मिले हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस स्थान से पूरा पाषाण युगीन अवशेष उत्खनन से प्राप्त हुए हैं? तो आपको पहले भी इस क्वेश्चन को बहुत बार बताया गया है, पटना, मुंगेर और नालंदा तीनों जगह से मिला है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा।
प्राक ऐतिहासिक काल का प्रारंभिक चरण युग जो है वो कहलाता है कौन सा? पाषाण, ताम्र, कांस्य या फिर पूरा पाषाण। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पे पाषाण युग कहलाता है, यहाँ पे आप पाषाण फील करेंगे, आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। बताना है कि कब मानव ने पत्थर के उपकरणों के आधार पर अपनी संस्कृति का निर्माण किया। Option number B right answer हो जाएगा, पाषाण युग में। बताना है कि बिहार के किस स्थान से पूरा पाषाण युगीन उपकरण प्राप्त हुए हैं। Option number D right answer है, क्योंकि देखिए जेठियन घाटी, वाल्मीकि नगर और राजपोखर, इन तीनों जगह से ना बिहार का ये तीनों जगह है जहाँ से पूरा पाषाण युगीन उपकरण वगैरह यहाँ से मिला है। निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है ये आपको बताना है। देखिए गया से ये पोमार घाटी, मुंगेर से मुंगेर में पैसरा और भागलपुर से राजपोखर, ये तीनों यहाँ पे सही मैच किया हुआ है। पटना जो जेठियन घाटी दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे ये गलत जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका राइट होगा। देखिए जेठियन घाटी जो है पूरा पाषाण कालीन स्थल वर्तमान के किस जिले में है? जब यहाँ पे अभी आपने देखा था पटना में ये गलत है, तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह नालंदा में है। ध्यान देंगे जेठियन घाटी जो है ये पूरा पाषाण पूरा पाषाण कालीन स्थल है, ये नालंदा जिला में है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। बताना है कि निम्न में से कौन सा पूरा पाषाण युगीन स्थल भागलपुर में स्थित है। आपको ऑप्शन नंबर बी टिक करना होगा। भालीजोर जो है ये आपका कहाँ पर? भागलपुर में है। बताना है कि निम्न में से कौन से पुरापाषाण कालीन उपकरण बिहार के विभिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन नंबर आपका देखिए अस्क, स्क्रैपर और फलक, ये तीनों यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, ये बिहार से ही मिले हैं। ऑप्शन नंबर डी आपको यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पूरा पाषाण काल में मानव की जीविका का प्रमुख स्रोत क्या था? देखिए कंदमूल एकत्रित करना, शिकार करना, मछली पकड़ना, ये तीनों था, इसीलिए आपको ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे टिक करना है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस स्थान से प्रागैतिहासिक मानव के दो चट्टानी आवास के अवशेष प्राप्त हुए हैं? जगह का नाम बताइए। मुंगेर से मिला था, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा राइट आंसर। बताना है कि शेर घाटी प्रागैतिहासिक स्थान बिहार के किस जिले में है? फ्रेंड्स देखिए अगर आप इन सारे क्वेश्चंस को पहले पढ़े होंगे तो अच्छी बात है, बट अगर अभी तक आपने आपने ये प्रागैतिहासिक काल से इन सारे क्वेश्चंस को नहीं देखा है तो आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि अभी जस्ट बिहार एसआई वाला जो एग्जाम हुआ था उसमें आपने देखा था क्वेश्चन का लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई था। अभी तक bpsc ने जिस तरह का पैटर्न पे क्वेश्चंस पूछा है, ज़रूरी नहीं है कि आपको अकबर बीरबल बाबर के ही बारे में हर बार पूछा जाए। तो ये जैसे शेर घाटी प्रागैतिहासिक जो स्थान है बिहार के किस ज़िले में है, अगर आपको पता हो तो आप समझ लीजिएगा आपका जो प्रिपरेशन है काफ़ी अच्छे से हो चुकी है। अगर नहीं तो अभी आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि इस बार का एग्जाम काफ़ी ज़्यादा टफ होने वाला है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा, गया।
मनुष्य द्वारा कृषि कार्य कब प्रारंभ किया गया था बताइए, किस काल में स्टार्ट हुआ था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नवपाषाण काल में कृषि स्टार्ट हुआ था। देखिए नवपाषाण काल या मध्य पाषाण काल बिहार स्पेशल में आपको काफ़ी अच्छे से काफ़ी अच्छे से डिस्कशन के साथ बताया जा चुका है। आप उस क्लास को प्लेलिस्ट में आकर आकर जरूर देख लीजिएगा। बताइए निम्न में से कौन बिहार का नवपाषाण कालीन स्थल है? ऑप्शन नंबर आपका देखिए कुतुबपुर, मनेर, सेनवार, ये तीनों हो जाएगा सही जवाब। बिहार का ये नवपाषाण कालीन स्थल है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सत्य नहीं है ये बताना है। तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका जो वैशाली से चेचर, रोहतास से सेनवार, गया से ताराडीह, ये आपका तीनों यहाँ पे सही दिया हुआ है। मुंगेर जो है केयर, ये आपका गलत है यहाँ पे। नवपाषाण कालीन स्थल चिरांद किस नदी के तट पर था? चिरांद कहाँ पर है यह तो काफ़ी बार आपको बताया जा चुका है, बट यह भी आपको बताना है कि किस नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा राइट आंसर, गंगा नदी के तट पर है। चिरांद का उत्खनन कब हुआ था बताइए? आपको पता होना चाहिए चिरांद जो है ये सारण जिले में है, ठीक है। सारण जिले का काफ़ी ज़्यादा ये बिहार का इंपॉर्टेंट पुरातात्विक स्थल है। तो चिरांद का जो उत्खनन है ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा राइट आंसर, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुआ था। बताना है कि ताराडीह नवपाषाण कालीन स्थल गया जिले में किस नदी के तट पर है? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, फल्गु नदी के तट पर है। बताना है कि निम्न में से कौन नवपाषाण कालीन स्थल कुर्दा नदी के तट पर स्थित है? अगर आपको पता हो तो अच्छी बात है, नहीं तो आप क्वेश्चन का लेवल देख रहे होंगे, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटने वाला है, इतना आप इस बात का आप ये ना गारंटी ले लीजिएगा, ठीक है। कुर्दा जो है आपका ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा राइट आंसर, सिनवार नदी के तट पर स्थित है। बताना है कि मानव ने पहली बार धातु के रूप में बताइए पीतल, तांबा, लोहा या फिर कांसा किस चीज का उपयोग किया था? ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, तांबा का। बिहार में ताम्रपाषाण संस्कृति के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं, जगह बताइए। देखिए अरियप, सेनवार और मनेर, इन तीनों जगह से मिला है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ताम्रपाषाण संस्कृति के प्रमाण यहाँ से मिले हैं। 1050 ईसा पूर्व के आसपास गंगा घाटी में अंतरिजी खेरा जो कि उत्तर प्रदेश में है, वहां से किस धातु के मिलने का प्रमाण मिलता है? Option number A right answer हो जाएगा, लोहा के मिलने का प्रमाण मिला है। लोह युग जो है वो किस युग का काल है, वैदिक, उत्तर वैदिक, मौर्य या फिर गुप्त का? Option number B right answer हो जाएगा, उत्तर वैदिक का। ध्यान रखेंगे लोह युग को आप उत्तर वैदिक युग के नाम से जानते हैं, उत्तर वैदिक का ही ये काल है।
लोह युग का दूसरा चरण जो क्या कहलाता है? उत्तरी काले मृदभांड, धूसर मृदभांड, काले मृदभांड या फिर उत्तरी धूसर मृदभांड, क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, उत्तरी काले मृदभांड के नाम से आप जानते हैं लोह युग के दूसरे चरण को। बिहार में पहली बार नगरीकरण का साक्ष्य कब मिलता है, किस युग में मिला है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा, लोह युग में। ध्यान देंगे, बिहार में पहली बार नगरीकरण का साक्ष्य अगर पूछे तो लोह युग में मिलता है, लोह युग में। देखिए, हड़प्पा सभ्यता का काल कब से कब तक माना जाता है? Option number D right answer हो जाएगा, 2200 से लेकर 1700 ईसा पूर्व के तक के काल को आप किस रूप में जानते हैं? हड़प्पा सभ्यता का काल है। ऋग्वेद, ऋग्वेद का काल कब से कब तक माना जाता है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा, 1000 से लेकर, माफ कीजिएगा, 1500 ईस्वी से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक का जो काल है उसे आप ऋग्वेद का, ऋग्वेद काल के नाम से जानते हैं। आर्य संस्कृति का गंगा घाटी में विस्तार कब से कब तक हुआ था? ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, 1000 से 600 ईसा पूर्व तक के काल को। शतपथ ब्राह्मण में गंडक के मैदानी क्षेत्र यानी कि विदेह के बारे में पूछा गया है कि आर्यों के बसने का उल्लेख कब से कब तक, मतलब कब का मिला है ये बताना है। आर्य कब थे? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 800 ईसा पूर्व में। उत्तर वैदिक का कालक्रम कब माना जाता है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा right answer? Option number C, 1000 से लेकर 600 ईसा पूर्व तक के आप काल को आप उत्तर वैदिक के काल के नाम से भी जानते हैं। देखिए, निम्न में से कौन सबसे प्राचीन एवं सबसे बड़ा ब्राह्मण ग्रंथ है? Option number A right answer हो जाएगा शतपथ ब्राह्मण। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि निम्न में से किसने किसके रचयिता याज्ञवल याज्ञवल्क्य है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ना डी हो जाएगा राइट आंसर। क्या हो जाएगा? शतपथ ब्राह्मण राइट आंसर हो जाएगा। बताना है कि निम्न में से किस साहित्यिक स्रोत के अनुसार आर्यों ने सर्वप्रथम उत्तर पश्चिम भारत में प्रवेश किया? ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, शतपथ ब्राह्मण के स्रोत से ही पता चलता है कि आर्य सबसे पहले उत्तर पश्चिम भारत के ही थ्रू आए थे। आर्यों द्वारा किस नदी के तट पर बड़े बड़े यज्ञों एवं कर्मकांडों का आयोजन किया जाता था? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा, सरस्वती नदी के तट पर। बताना है कि निम्न में से किसकी कहानी शतपथ ब्राह्मण में मिलती है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे देखिए, जो माधव विदेह है और आपका गौतम राहुगण है, इन तीनों की कहानी में शतपथ ब्राह्मण के बारे में आपको जानकारी मिलती है। निम्न में से किसके द्वारा आर्य संस्कृति का विस्तार उत्तर बिहार तक किया गया? Option number B right answer हो जाएगा, माधव विदेह। बताना है कि निम्न में से किस नदी को सदानीरा कहा जाता है?
Option number B right answer हो जाएगा, गंडक नदी को आप सदानीरा के भी नाम से जानते हैं। आर्यों के मिथिला विदेह के विदेह क्षेत्र के विस्तार एवं बसने का प्रमाण कहाँ से मिलता है ये बताना है। Option number D right answer हो जाएगा, शतपथ ब्राह्मण से। ध्यान देंगे, आर्य के मिथिला विदेह के क्षेत्र में जो विस्तार और बसने का जो प्रूफ मिलता है वो आपके शतपथ ब्राह्मण में ही दिया हुआ है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि निम्न में से कहाँ के राजा दार्शनिक विद्वान थे जिन्होंने उपनिषदों की रचना करवाई थी? ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, विदेह आपका यहाँ पे राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स अभी आपने टोटल 39 क्वेश्चन देखा जो कि प्राक ऐतिहासिक काल से बिहार स्पेशल था। आशा करता हूँ इन इन सारे 39 क्वेश्चंस में से आपका मार्क्स अच्छे से अच्छा मार्क्स आपका आया होगा। अगर आपको इसमें थोड़ा सा भी डाउट हो या आपको इस क्लास को फिर से देखना हो, पढ़ना हो और अगर आपको पीडीएफ की ज़रूरत हो तो आप मैसेज करिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अभी इसके बाद नेक्स्ट प्राचीन बिहार में सामाजिक और जो धार्मिक सुधार आंदोलन वगैरह था, ये बौद्ध धर्म सबसे, इन सारे टॉपिक से आपको बिहार स्पेशल से क्वेश्चन देखना है जो कि आपके बिहार स्पेशल के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और क्लास को देखने के बाद इतना भरोसा रखिएगा, एक भी क्वेश्चन आपका बिहार स्पेशल से टॉपिक वाइज जो भी बताया जाएगा उसके बाहर बिल्कुल भी नहीं आएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिएगा ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.